गुड इवनिंग बच्चों, प्यारे प्यारे बच्चों। बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे आपका जो T-05 है All India NEET Test Series का, जिसका टॉपिक है animal kingdom and reproductive health, जो आपको आज अभी 2 बजे आप लोगों ने दिया होगा टेस्ट। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर 101 है, which phylum is exclusively marine. Which phylum is exclusively marine. तो बच्चों अगर देखा जाए कि कौन सा फाइलम एक्सक्लूसिवली मरीन है, अगर हम लोग देखें तो इसका आंसर निकल के आता है आपका इकाइनोडर्मेटा। आंसर तो आपका हो गया इकाइनोडर्मेटा एक्सक्लूसिवली मरीन है। लेकिन बच्चों जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि ऑल आर मरीन या एक्सक्लूसिवली मरीन, कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन आए, तो बच्चों तीन नाम याद होना चाहिए। एक तो आपका टीनोफोरा, और दूसरा बच्चा आपका इकाइनोडर्मेटा, और एक साथ ही साथ बच्चों आपको याद होना चाहिए प्रोटोकॉर्डेट्स। बच्चों प्रोटोकॉर्डेट्स एक फाइलम नहीं है, एक सब फाइलम है, ये आपको याद होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों एक्सक्लूसिवली मरीन वर्ड याद रख लेना। अगर फाइलम दिया होगा तो या तो आंसर इकाइनोडर्मेटा होगा या तो टीनोफोरा होगा, ये दोनों फाइलम हैं। जबकि आपका प्रोटोकॉर्डेट क्या है बच्चा, आपका सब फाइलम है। क्या है प्यारे बच्चों, आपका सब फाइलम है, जिसमें आपका यूरोकॉर्डेटा और साथ ही साथ आपका सिफेलोकॉर्डेटा आता है। तो पहले का आंसर हो गया आपका फर्स्ट। साथ साथ आप भी आंसर देते जाइएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड 102, इन सब phyla Vertebrata notochord is replaced by a structure in the adults, this structure are. क्या होगा ये स्ट्रक्चर, चलिए बताइए आप लोग। पलक द्विवेदी गुड इवनिंग बच्चा, Subhash Chaurasia good evening, Asma Bano good evening बच्चा। चलिए बच्चों जवाब दीजिए। तो आपको पता होगा बच्चों फाइलम कॉर्डेटा को सब फाइलम में डिवाइडेड किया गया था, जिसमें आपका आता था यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा एंड वर्टिब्रेटा। तो जो वर्टिब्रेटा सब फाइलम था उसमें नोटोकार्ड रिप्लेस हो जाती थी वर्टिब्रल कॉलम से। लेकिन प्यारे बच्चों आपको ये भी बात ध्यान होना चाहिए कि जो वर्टिब्रल कॉलम है कार्टिलेजिनस भी हो सकता है और बोनी भी हो सकता है। जैसे कि आपका कार्टिलेजिनस हो जाएगा साइक्लोस्टोमेटा में, तो वर्टिब्रल कॉलम क्या हो जाएगा आपका, कार्टिलेजिनस भी हो सकता है, बोनी भी हो सकता है। तो more than one option correct है, वन और टू दोनों करेक्ट हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा two of the above is correct. Chitinous word ऐसा कुछ है नहीं, काइटिन वर्ड आपका आता है आर्थ्रोपोडा और फंजाई में।
सुबह साढ़े पाँच की क्लास थी बच्चा, और थोड़ा सा टेक्निकल इशू के कारण थोड़ा सा लेट हो गई। ठीक है अभिषेक, कर देंगे बच्चा। नीट पॉइंट, गुड इवनिंग बच्चा। Anshu Verma good evening. Next question है 103, in which animal notochord is extend from the head to tail region and is persistent throughout their life span? Ascidia, Salpa, Doliolum and Branchiostoma. Ascidia, Salpa, Doliolum and Branchiostoma. तो बच्चों आपको पता होगा, एक फार्मूला आपको याद होना चाहिए, यूएसए की डोली। तो यूरोकॉर्डेटा, यू फॉर यूरोकॉर्डेटा, और यूरोकॉर्डेटा में आपका आता है सापा, एसिडिया एंड डोलियोलम। तो बच्चों यूरोकॉर्डेटा में यूरो मतलब होता है टेल, तो नोटोकॉर्ड कहां प्रेजेंट होगा आपका? टेल रीजन में होगा, वो भी लार्वल टेल में होगा। तो ये तीनों एग्जाम्पल आपके यूरोकॉर्डेटा के हैं, इसलिए लार्वल टेल में पाया जाएगा। नेक्स्ट आपका एक और आता है सिफेलोकॉर्डेटा। सिफेलोकॉर्डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिफलान मतलब होता है ब्रेन, यानी हेड टू टेल होगा, persistent throughout their life span होगा, और साथ ही साथ इसका एग्जाम्पल याद होना चाहिए। एक तो आपको दिया ही है ब्रैंकियोस्टोमा, साथ ही साथ इसका दूसरा नाम भी याद होना चाहिए बच्चों आपको, एम्फीऑक्सिस, एम्फीऑक्सिस या दूसरा नाम होता है बच्चा लैंसलेट। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एनिमल किंगडम जब भी पढ़िए आप तो cephalochordata, cyclostomata, Chondrichthyes and Osteichthyes, इसको जरूर पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Gnathostomata are divided into two super classes, this classification is based on which character? पहला ऑप्शन है presence of type of appendages, presence of type of heart, presence of type of kidney या presence of type of bone. चलिए भाई जवाब दीजिए आप लोग। यूनिवर्स, उत्कर्ष सरोज, ए, यस राइट बच्चों। तो ग्नैथोस्टोमेटा एक ग्रुप बना था सुपर क्लास पाइसेस और एक बना था बेटा आपका टेट्रापोडा। इसमें अपेंडेज जो था वो क्या था बेटा? फिन था, फिन्स, और इसमें क्या था आपका लिम्ब। तो presence of type of appendages. Pisces में आपका क्लास आता था कॉन्ड्रिक्थिस एंड ऑस्टिक्थिस, और टेट्रापोडा में जो क्लास था आपका Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia था।
Question number 105, in the bony body of Cyclostomata which structure is not found? Scales, paired fins, both 1 and 2 and cranium. Hasnani, Hasnain बोलो बच्चा क्या डाउट है? सर डिफेंस पर्सनल वार्ड उत्तराखंड मिल जाएगा। अनाना, अनाया, अगर आपका डिफेंस कोटा है तो मिलने के चांसेस हैं। तो body of Cyclostomata devoid of scale, scale नहीं पाया जाता है और पेयर्ड फिन्स भी नहीं पाए जाते हैं बच्चों। तो आंसर हो जाएगा थर्ड, बोथ 1 एंड 2, राइट। तो बच्चों एक साथ साथ एक क्वेश्चन और यहां पे रहता है कि अनपेयर्ड फिन्स की बात किया जाए, पेयर्ड फिन्स नहीं अनपेयर्ड। तो अनपेयर्ड फिन्स क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा। कई सारे बच्चे यही समझ लेते हैं कि fins are absent, fins are present, unpaired होगा तो प्रेजेंट है, लेकिन पेयर्ड यानी जोड़े में नहीं पाया जाएगा। तो आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। नेक्स्ट है 106, which one of the following pair of animals are jawless, यानी एग्नेथा में आएगा। एग्नेथा में बच्चों आपका जो आता है वो आता है साइक्लोस्टोमेटा। तो जो भी एग्जाम्पल साइक्लोस्टोमेटा के मेंबर के होंगे उसका आंसर होगा। चलिए आप लोग एक बार आंसर करिए तो फिर हम आपको एक्सप्लेन करें। दिसंबर बच्चा, तो बच्चों साइक्लोस्टोमेटा में याद कर लीजिएगा आपका एक फार्मूला भी बनता है और इंपॉर्टेंट है, साइकिल लैंप पे है मिक्स। तो साइकिल मतलब साइक्लोस्टोमेटा, लैंप मतलब लैम्प्रे, पे मतलब बेटा पेट्रोमाइजॉन, हैग फिश, मिक्स मतलब मिक्साइन। तो जो भी ऑप्शन होगा, हैग फिश पेट्रोमाइजॉन मैच कर रहा है ये भी होगा, लैम्प्रे मिक्साइन ये भी होगा, हैग फिश फाइटिंग फिश नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। तो 2 of the above are correct answer.
नेक्स्ट है आपका in the given below example how many animals in which three chambered heart occurs? Dog fish, saw fish, flying fish, Hyla, Bufo, salamander, Clarias. तो बच्चों आपको पता होगा फिशेस इसमें टू चैम्बर्ड हार्ट होगा। इसके बाद एम्फीबिया, एम्फीबिया में बेटा आपका थ्री चैम्बर्ड, रेप्टिलिया ज्यादातर मोस्ट ऑफ द रेप्टिलिया में आपका थ्री चैम्बर्ड मोस्ट ज्यादातर। इसके बाद बच्चों आपको पता होगा कि जैसे कि क्रोकोडाइल हो गए, एलिगेटर हो गए, उसमें फोर चैम्बर्ड, बर्ड्स और मैमेलिया में हार्ट होगा आपका फोर चैम्बर्ड। इतना तो सारे को पता होगा। तो वह एग्जाम्पल जो बर्ड्स और मैमल को छोड़ के और एलिगेटर और क्रोकोडाइल इसको छोड़ के जो भी होगा वो कितना होगा, थ्री चैम्बर्ड होगा। तो फिश में टू चैम्बर्ड है तो डॉग फिश स्कालियोडॉन नहीं होगा, प्रिस्टिस सॉ फिश ये भी नहीं होगा, फ्लाइंग फिश ये भी नहीं होगा बच्चा आपका, हाइला ये आपका एम्फीबियंस है, ब्यूफो एम्फीबियंस है, सैलेमेंडर एम्फीबियन है, क्लेरियस मांगुर ये आपकी मछली है। तो बच्चा कितना बेटा आपका तीन है जो एम्फीबिया को बिलोंग कर रहे हैं। और आपको पता होगा कि एम्फीबियंस हैव थ्री चैम्बर्ड हार्ट, तो आंसर हो जाएगा आपका second, Hyla, Bufo and salamander. Abhinav Tripathi, Anuradha बच्चा स्टार्ट है, ऑलरेडी चल रहा है, ऑलरेडी चल रहा है बच्चों, ज्वाइन करिए आप लोग। नेक्स्ट है in which group of animals claspers are found, Osteichthyes, Amphibia, Chondrichthyes, all of these. तो बच्चों जैसे कि आपको पता है कि क्लैस्पर्स ये आपके मेल में पाया जाता है, खास करके अगर आपको एनसीईआरटी में एग्जांपल दिया होगा तो मेल शार्क का दिया होगा। कॉन्ड्रिक्थिस बोनी फिश नहीं आपका, कॉन्ड्रिक्थिस यानी कार्टिलेजिनस फिश, शार्क वहां से होता है, कैरकेरोडॉन, ग्रेट व्हाइट शार्क। तो आंसर हो जाएगा आपका third, Chondrichthyes. In the given below example how many animals are homeothermous. तो बच्चों याद रख लीजिएगा फिशेस, एम्फीबिया, रेप्टिलिया ये होते हैं पोइकिलोथर्मस, पोइकिलोथर्मस मतलब कोल्ड ब्लडेड, इनका बॉडी का टेम्परेचर जो होगा वो इन्वायरमेंटल टेम्परेचर के साथ वेरिएबल होगा, यानी जैसे जैसे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बदलेगा वैसे इनकी बॉडी का भी टेम्परेचर बदलता रहेगा। लेकिन जो आपका एप्स हैं, बर्ड और आपका मैमेलिया है बच्चा, एप्स एंड मैमेलिया, इनमें जो है ये होते हैं होम्योथर्मस। कहने का मतलब इनका बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, ये होते हैं आपके वार्म ब्लडेड एनिमल्स। तो जो भी किसका पूछा है, होम्योथर्मस का, तो जो भी आपका बर्ड और मैमल्स का एग्जाम्पल होगा वो हो जाएगा आपका homeothermous. Carcharodon great white shark है, मछलियां हैं, नहीं होगा। एक्जोसिटस फिश है आपका, नहीं होगा, फ्लाइंग फिश। इक्थियोफिश है, लिम्बलेस एम्फीबिया है, ये भी नहीं होगा। टेरोफाइलम एंजल फिश है, ये भी नहीं होगा। टेस्टुडो टार्टवाइज है, ये भी नहीं होगा। कैलोट्स गार्डन लिजर्ड होता है, ये भी नहीं होगा। पावो ये आपका होगा। पिकॉक, नियोफ्रान, वल्चर, स्टूथियो, ऑस्ट्रिच, यानी ये तीनों आपके बर्ड्स हैं। आपको पता है बर्ड्स और मैमल में होम्योथर्मस कंडीशन होती है। पूछा है होम्योथर्मस तो आंसर हो जाएगा आपका फोर थर्ड। देखिए कितने बच्चों ने जवाब दिया है। यस राइट, वेरी गुड बच्चों, डी इज द आंसर। बच्चों आपको याद होगा 2021 का पेपर अगर आप लोगों ने, कई बच्चों ने भरा होगा, दिया होगा, तो 2021 के पेपर में आपका नियोफ्रान दिया था, याद आ रहा होगा आपको नियोफ्रान। अब बच्चों जो नियोफ्रान था पूछा गया था कि किसका बोन हॉलो होता है, न्यूमेटिक होता है, न्यूमेटिक बोन्स करके क्वेश्चन था और उसका आंसर था नियोफ्रान यानी बच्चन। Which one of the following statement are correct with reference to given below animals? Bufo, toad, Hyla, Neophron, Naja, Crocodylus, Pavo, Pteropus, Felis, Panthera. इनके बारे में स्टेटमेंट दिया गया है और कौन सा स्टेटमेंट सही है ये पूछा गया है। All are belongs to from same phylum. Same phylum मतलब कि किसके होने चाहिए भाई, आपका नियोफ्रान वगैरह है तो कॉर्डेटा के मेंबर होने चाहिए। और यहाँ पे सारे मेंबर किसके हैं, एम्फीबिया हैं, आपके रेप्टिलिया हैं और आपके बर्ड्स हैं, मैमेलिया हैं। जिसका मतलब किसका सेम फाइलम को बिलोंग करते हैं, ये बात तो सही होगी, कॉर्डेटा के मेंबर हैं। All are belong to same super class. तो बच्चों आपको याद होगा दो सुपर क्लास था, एक था टेट्रापोडा और एक था पाइसेस। यानी अगर मछलियों का एक भी ग्रुप होगा तो सेम क्लास को बिलोंग नहीं करेगा। और आपको पता है Felis, Panthera, Pteropus, Bufo, toad, Hyla, Neophron, Naja, Crocodylus, Pavo, ये सब आपके एम्फीबिया हैं और आपके बर्ड्स हैं और रेप्टीलिया हैं और पैंथेरा मैमेलिया हो गया, तो ये भी बात सही हो गई। All are cranium containing animals, सारे एनिमल में ब्रेन बॉक्स पाई जाती है, तो ये भी सही हो जाएगा। तो भाई क्लास टेट्रापोडा के मेंबर हैं, फाइलम कॉर्डेटा के मेंबर हैं और सब में क्रेनियम यानी कि ब्रेन बॉक्स पाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका 4, all of these. How many of the following features are used as the basis of animal classification? Simple है, एनसीईआरटी के वाइज है। Size of cell, arrangement of cell, body symmetry, nature of coelom, size of animal. कितनी मैचिंग करेक्ट है regarding to basis of animal classification? बताइए भाई। तो बच्चों आपको याद होगा साइज ऑफ सेल से तो कोई मैटर नहीं होता है, ये बात गलत हो गई आपकी। अरेंजमेंट ऑफ सेल, सेल का अरेंजमेंट कैसा है ये भी आपका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन नहीं था। आपका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन एक क्लासिफिकेशन का बेसिस हो सकता है, लेकिन अरेंजमेंट ऑफ सेल ऐसा कोई ऑर्डर नहीं है। बॉडी सिमेट्री कैसी है, रेडियल है कि ट्रिप्लोब्लास्टिक है। नेचर ऑफ सिलोम, सिलोमेट है कि ए सिलोमेट है कि स्यूडो सिलोमेट है। साइज ऑफ एनिमल, एनिमल का साइज कैसा है, तो ये भी कोई मैचिंग आपकी नहीं बनती है। तो जरा बताइए, आंसर दीजिए आप लोग। अनुराधा बेटा चल रहा है, कई सारे बैचेस हैं, आप ज्वाइन करिए। बच्चों सर 2022 का बैच कब तक ज्वाइन कर सकते हैं? प्रिवांशु मैसेज करो बच्चों को। हाँ तो बच्चों अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे अरेंजमेंट जो है ना, arrangement of cell body organisation से मैच कर सकता है, तो इसको भी आप सही मान सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको अरेंजमेंट की जगह आपको होना चाहिए था कि basis of arrangement of cells या type of body organisation. Size of animal कोई मैचिंग नहीं करता है, तो आपका 3 सही हो जाएगा, सेकंड इज द आंसर।
Question number 112, which is a correct matching set? Column 1 column 2 की मैचिंग है। Cellular collection, tissue formation, organ formation, organ system. तो आपको पता होगा कि organ system level of organisation start हो जाता है प्लेटीहेलमिन्थिस से। और अगर आप देखिएगा जहां पे डायग्राम बना हुआ है, आपका चार्ट बना हुआ, वहां पे लिखा हुआ भी है। इसके बाद ऑर्गन फॉर्मेशन भी स्टार्ट हो जाता है आपका प्लेटीहेलमिन्थिस से ही। टिश्यू होता है आपका सिलेंट्रेटा एंड टीनोफोरा, और सेलुलर ग्रेड होता है आपका पोरीफेरा में। तो अगर मैचिंग करा जाए कि सेलुलर ग्रेड हो गया आपका पोरीफेरा, ए इज 4। अब बच्चों याद करो neet 2021 का जब आप लोगों ने पेपर दिया होगा तो मैचिंग टाइप का जो क्वेश्चन आया हुआ था, मैचिंग टाइप का, वो नियरली 20 क्वेश्चंस थे। अगर मैच कराते बैठोगे आप और सारे ऑप्शन को ढूंढते बैठोगे तो आपको क्वेश्चन करने में बहुत ही डिफिकल्टी होगी। क्यों? बहुत सारे बच्चों ने बोला कि सर बायो का पेपर लेंदी था, बायो का पेपर आसान तो था, लेंदी था, लेकिन सॉल्व करने में हमें टाइम लगा। तो उसके पीछे का एक रीजन था आपका कि 20 क्वेश्चन मैचिंग टाइप के थे और हर बच्चा ऐसे मैच कर रहा था, आपका इसका ये है, इसका ये है, ऐसे करके मैच कर रहा था, जिसकी वजह से आपका इसमें मैच करने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा था। लेकिन आप जब मैचिंग को देखोगे बच्चों तो मैचिंग में मेरा अभी तक का जो नज़रिया रहा है, पहली वाली मैचिंग कर लीजिए या लास्ट वाली मैचिंग कर लीजिए, आपको आंसर निकल के आ जाएंगे। जैसे मैंने एक मैचिंग किया खाली ए का 4 के साथ, आप देखिए कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जो ए का मैचिंग करा रहा हो 4 के साथ, तो ऑब्वियस सी बात है आंसर आपका निकल के आ गया। तो जल्दी से आपको आंसर मिल गया, आपका टाइम लेस कंज्यूमिंग रहा, 100% एश्योर्ड भी हो गया आपकी ए का 4 से मैच होना है बस। जैसे मैचिंग हो गई, आगे की मैचिंग आप कर सकते थे, B is third, C is second and D is first. अब इसके बाद आप मैच कर लेते हैं कि सही मैचिंग है कि नहीं। तो आपको पता है कि सेलुलर पोरीफेरम होता है, टिश्यू लेवल आपका सिलेंट्रेटा और टीनोफोरम होता है, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम की स्टार्टिंग हो जाती है आपकी प्लेटीहेलमिन्थिस से। तो प्लेटीहेलमिन्थिस के बाद जो भी मिलेंगे उसमें आपका ऑर्गन सिस्टम मिलेगा ही। एक मैचिंग और है, which is a correct matching set, column 1 column 2, बहुत तेजी से मैच करिए और इसमें भी कोशिश करिएगा कि एक मैचिंग करा के आंसर दे दिया जाए। Future doctor Dev Maurya A, Trent world, sir I am getting around 630 in NEET 2021, is it good? बहुत अच्छा बच्चा, आपको कॉलेज मिल जाएगा। कहाँ से बिलोंग करते हैं आप बताइए। तो बच्चों अगर देखो मैचिंग किया जाए digestive system with one opening, यानी ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान की बात कर रहा है, सिंगल ओपनिंग है, तो ऐसा आपको मिलेगा सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और प्लेटीहेलमिन्थिस में। और ऐसा डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है बेटा आपका, इनकम्प्लीट होता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की स्टार्टिंग हुई थी आपकी एस्केलमेंथिस से। तो आंसर हो गया पहला का कि वन ओपनिंग यानी incomplete digestive system. One is third. और जरा देखिए पहला ही एक ऑप्शन ऐसा है जो वन की मैचिंग किसके साथ करा रहा है, थर्ड के साथ। तो मैचिंग टाइप ऑफ क्वेश्चन करने से पहले आप लोग ध्यान दीजिएगा कि मैचिंग एक करा लीजिए और 100% एश्योर्ड है तो मैच हो गया तो आंसर मिल गया, बाकी मैचिंग कराने की जरूरत नहीं है। दो ओपनिंग मतलब कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, क्लोज्ड है तो ब्लड वेसल में बहेगा और ओपन है तो फ्लूइड फिल्ड साइनसेस में ब्लड रहेगा आपका। The organ system level of body organisation are occurs in which phylum? तो आपको पता बेटा स्टार्टिंग तो आपकी हो जाती है प्लेटी हेलमिन्थिस से, प्लेटी टू ऑनवर्ड आपका क्या मिलेगा, organ system level of organisation. तो प्लेटी के बाद एस्केल, उसके बाद आपका एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, तो एस्कल टू कॉर्डेटा ये बात सही है। पोरीफेरा में आपका सेलुलर ग्रेड होता है इसलिए नहीं होगा, टीनोफोरा में आपका टिश्यू ग्रेड होता है इसलिए नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका फर्स्ट। अच्छा एक बात और याद रखिएगा आप लोग कि ये जो आपका प्लेटी हेलमिन्थिस होता है उसमें ऑर्गन के साथ ऑर्गन सिस्टम की भी शुरुआत हो जाती है, ध्यान रखिएगा, आपकी एनसीईआरटी भी इसको मानती है। How many statement are correct for given diagram? तो पहले हमें गिवन डायग्राम पहचानना होगा। तो भाई जो गिवन डायग्राम आपका दिया हुआ है, ये है आपका यू स्पॉन्जिया। यू स्पॉन्जिया क्या बोलते हैं इसको हम लोग, बाथ स्पंज। किस मेंबर का है, पोरीफेरा का है। तो आप आंसर यहां से दे सकते हो बच्चों। तो अगर हम यहां से आंसर देने जाएं तो हमें पता है कि मरीन, इट इज मरीन, बात सही है। ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करेंगे नहीं, सेलुलर ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। अगर मरीन है तो फ्रेश वाटर होगा नहीं, एक ही हो सकता है, या तो मरीन या तो फ्रेश वाटर। और आपको पता होगा कि जो स्पॉन्जेस होते थे वो कैसे होते थे, हर्माफ्रोडाइट बाइसेक्सुअल होते हैं, लिखा हुआ यूनिसेक्सुअल तो ये भी नहीं होगा। ऑस्टिया स्पॉन्जोसेल एंड ऑस्कुलम प्रेजेंट होगा क्योंकि पोरीफेरा है तो कैनाल सिस्टम पाया जाएगा। करेक्ट पूछा है डायग्राम से रिलेटेड, तो आपके वन और ए और ई करेक्ट हैं, तो आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। देखिए कितने फ्यूचर डॉक्टर ने जवाब दिया है।
यस शिवम, ऑनलाइन हुआ था भाई, ऑनलाइन हुआ था ये टेस्ट। तो 115 का आंसर हो गया बेटा आपका फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 116, how many matching are correct. Sycon की matching Scypha, Spongilla marine, Euspongia bath sponge, Spongilla fresh water, Spongilla bilateral symmetry. तो बच्चों आपको पता है साइकॉन स्काइफा कहते हैं कॉमन नेम, बात सही है। स्पॉन्जिला फ्रेश वाटर स्पंज होता है, मरीन नहीं होता है, बात गलत है। यू स्पॉन्जिया अभी बताया बाथ स्पंज होता है, सही है। स्पॉन्जिला ये मरीन नहीं है तो क्या होगा, फ्रेश वाटर होगा। और आपको पता है cellular grade of body organisation है, मोस्टली मेंबर कैसे होते हैं, एसिमेट्रिकल होते हैं, बायलैटरल सिमेट्री आपकी स्टार्ट होती है प्लेटी हेलमिन्थेस टू ऑनवर्ड, तो ये बात भी आपकी गलत हो जाएगी। तो ए सी डी करेक्ट है, यानी तीन मैचिंग करेक्ट है, तो आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। उत-, आशीष कुमार बच्चा सी नहीं होगा, चारों नहीं करेक्ट है भाई, मरीन नहीं होता है और इसमें बायलैटरल सिमेट्री नहीं होती। Second largest phylum of kingdom Animalia are, तो बच्चों फर्स्ट लार्जेस्ट आपका है आर्थ्रोपोडा, मोर देन 70% एनिमल आपके आर्थ्रोपोडा है। उसके बाद दूसरा नंबर आता है आपका मोलस्का। तो सिंपल सा याद कर लीजिएगा, फर्स्ट का अगर चॉइस रहेगा तो फर्स्ट आपका आर्थ्रोपोडा है और सेकंड लार्जेस्ट आपका मोलस्का है। तो सिंपल सा था आंसर, आपका आंसर हो गया थर्ड। 118, व्हाट हैपेंस इन मेटाजेनेसिस। अगर जिन बच्चों ने 2021 का क्वेश्चन किया होगा तो एक ऑप्शन आया था एनिमल किंगडम में metagenesis is found in helminth, ऐसा करके दिया हुआ था, इनकरेक्ट था वो ऑप्शन। तो मेटाजेनेसिस क्या होता है यहाँ पे ये पूछा गया है। पॉलिप फॉर्म मेडुसा में बदलता है सेक्सुअली की एसेक्सुअली, और मेडुसा फॉर्म पॉलिप में बदलता है सेक्सुअली की एसेक्सुअली। तो अगर हम लोग देखें तो बेटा आप एक फार्मूला भी आपको याद होगा, P M I M P से, पॉलिप से मेडुसा एसेक्सुअली, और मेडुसा से पॉलिप सेक्सुअली। तो पॉलिप से मेडुसा सेक्सुअली है, गलत हो जाएगा, एसेक्सुअल होता है। मेडुसा प्रोड्यूस पॉलिप सेक्सुअली, ये बात सही है। पॉलिप प्रोड्यूस मेडुसा एसेक्सुअली, ये भी बात सही है, और ये क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। तो आप इससे याद रखिएगा, इसको बोलते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ओबिलिया में पाया जाता है, और ओबिलिया का आपका दूसरा नाम है सीफर। तो B and C is correct, answer is second.
Yes right Shivam. Yogesh आपका गलत है, 4 नहीं होगा आपका, B and C is correct. Feather like gills in Mollusca for which function? Excretion, respiration, sensory organ, both 1 and 2। तो मेंटल कैविटी में फीदर लाइक गिल्स पाए जाते हैं जो हेल्प करता है आपका excretion as well as respiration. तो answer will be the 4, both 1 and 2। एक डायग्राम दिया हुआ है और इसको पूछा है कि किस एनिमल कहाँ को बिलोंग करता है, किस फाइलम को बिलोंग करता है। Annelida, Arthropoda, Echinodermata and Mollusca. Simple है। Yes Shivam Gupta, you are right. Harish Kumar, chat box में मैसेज करिए हरीश जी, फिर बात करते हैं आपसे। 480 भी कम नहीं है भाई, आप मेहनत से करिए, फिर से स्टार्ट हुई है, एक स्ट्राइक और मारिए। यस रिवॉल्वर क्वीन। तो बच्चा ये आपका पायला है। अब पायला होता है एप्पल स्नेल, पायला होता है एप्पल स्नेल, और आपको पता है ये मोलस्का का मेंबर होता है, तो आंसर हो जाएगा आपका 4 मोलस्का। सिंपल था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका blood sucking leech is known as Pheretima, Ascaris, Hirudinaria, Nereis. I am getting 520, what to do? Yes Shivam. तो योगेश आप बॉर्डर लाइन पे हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? तो ब्लड सकिंग पैरासाइट आपका होता है लीच हिरुडिनेरिया। क्या होता है बच्चा आपका? हिरुडिनेरिया लीच होता है। How many matching are correct? Electric organ match with torpedo, poison sting trygon, trygon का नाम है स्टिंग रे, क्लैस्पर पाया जाएगा जेलीफिश में, हैग फिश ऑक्टोपस है। तो आपको पता है टारपीडो इलेक्ट्रिक ऑर्गन, बात सही है। स्टिंग होती है पॉइजनस ट्राइगॉन में और उसका नाम होता है स्टिंग रे। क्लैस्पर्स आपका शार्क में पाया जाता है, वो भी मेल शार्क में, इसलिए यह बात गलत हो जाएगी। हैग फिश मिक्साइन, लैम्प्रे पेट्रोमाइजॉन, ये साइक्लोस्टोमेटा के मेंबर हैं, ऑक्टोपस नहीं है।
तो आपकी तीन मैचिंग हो रही है, दो नहीं हो रही है, तो आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट थर्ड। नेक्स्ट है आपका 123, in Cyclostomata cranium and vertebral column are made up of respectively. तो साइक्लोस्टोमेटा जो होते हैं कार्टिलेजिनस, इनका आपका क्रेनियम यानी ब्रेन बॉक्स भी होता है और जो इनका वर्टिब्रल कॉलम भी होता है वो भी किसका बना होता है, कार्टिलेज का बना होता है। तो आंसर हो जाएगा बेटा आपका second, cartilage and cartilage. Cyclostomata में काफी इंपॉर्टेंट है, इसका एग्जाम्पल याद होना चाहिए, साथ ही साथ याद होना चाहिए आपका इनकी बॉडी में कोई भी स्केल नहीं पाए जाते हैं और इनमें पेयर्ड फिन्स एब्सेंट होते हैं। The similar feature are found in birds and mammals. Homeothermous, muscular diaphragms, oviparous, toothless jaws. तो भाई हमारी जॉ है, इसमें क्या होते हैं, टूथ पाए जाते हैं, बर्ड्स में टूथलेस होता है, इसलिए ये तो सिमिलर फीचर नहीं हुआ। ओवीपैरिटी हमारे में ज़्यादातर वीवीपैरिटी होती है, बर्ड्स में कैसी होती है, ओवीपैरिटी, ये भी सिमिलर नहीं हुआ। मस्कुलर डायफ्राम हमारे में पाया जाता है, उनमें नहीं है, ये मैमेलिया का कैरेक्टर है। और होम्योथर्मस आपका बर्ड और रेप्टा, बर्ड और मैमल दोनों होते हैं, इसलिए सिर्फ और सिर्फ एक मैचिंग होगी आपकी होम्योथर्मस। हम दोनों क्या होते हैं, वार्म ब्लडेड, होम्योथर्मस, इंडोथर्मस, ये पूरा नाम आपको तीनों याद होना चाहिए। In class Reptilia heart is, तो आपको पता होगा रेप्टिलिया में ही एक्सेप्शन भी है, ज्यादातर रेप्टाइल थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, लेकिन क्रोकोडाइल, एलिगेटर इसमें फोर चैम्बर्ड होता है। तो बच्चा क्या हो जाएगा, टू चैम्बर्ड भी होगा, थ्री चैम्बर्ड भी होगा, तो सॉरी थ्री चैम्बर्ड भी होगा और फोर चैम्बर्ड भी हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा आपका three chambered and four chambered. Four chambered आपका क्रोकोडाइल, एलिगेटर इनमें पाया जाएगा, और थ्री चैम्बर्ड ज्यादातर रेप्टाइल में आपका। Which one of the following feature are of birds, bird से रिलेटेड कौन से फीचर हैं? ए है आपका fore limb are modified into wings, all birds are fly, scales are present upon fore limbs, air sac help in reproduction directly. चलिए जवाब दीजिए, हम आपके जवाब का वेट कर रहे हैं। तो बच्चों आपको पता है कि जो फोर लिम्ब होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है विंग में फॉर फ्लाइंग, तो ये बात तो सही है।
All birds are fly, ये तो सबको पता है, गलत बात है। आपको पता होगा एम्यू हो गया, ऑस्ट्रिच हो गया, शुतुरमुर्ग हो गया, ये सब क्या होते हैं आपका फ्लाइटलेस बर्ड होते हैं। पेंगुइन हो गया, ये क्या आपका फ्लाइटलेस बर्ड है। Scales are present upon fore limb, नहीं भाई फोर लिम्ब तो आपका विंग में मॉडिफाई हो गया, स्केल कहाँ पर आ जाएंगे, हाइंड लिम्ब में। Air sac help in reproduction, गलत है, किसमें हेल्प करता है, रेस्पिरेशन में। तो आपका बच्चा सिर्फ एक यानी ओनली ए इज करेक्ट, तो आंसर हो जाएगा 4। How many statement are correct about amphibia? पहला है body is divisible into head, neck, trunk. B है all member contains tail, tympanum represents ear, in scale scales are occurs. तो बच्चा आपको पता है नेक एब्सेंट होता है, नेक एब्सेंट होता है, इसलिए बात एक गलत हो जाएगी पहला। ऑल मेंबर्स कंटेन टेल्स, तो ये भी बात गलत हो जाएगी, हर मेंबर में टेल नहीं पाई जाती है, जैसे फ्रॉगी है। टिम्पैनम रिप्रेजेंट ईयर, ये बात सही है, और स्केल नहीं पाई जाती है, स्किन होती है मॉइस्ट। चलिए जवाब दीजिए आप लोग भाई। यस राइट, तो आंसर हो जाएगा पहला, एक ही सही है खाली आपका टिम्पैनम रिप्रेजेंट्स ईयर, 4 हो जाएगा, एक ही करेक्ट है आपका एम्फीबिया के बारे में। एक डायग्राम दिया गया है और पूछा है ये किसका डायग्राम है, tape worm, round worm, sea anemone, liver fluke. तो बच्चों ये आपका है टीनिया, और टीनिया बेटा आपका टेप वर्म होता है, Taenia solium and Taenia saginata, तो आंसर हो जाएगा आपका टेप वर्म। सिंपल है ये। 129, the radial symmetry are occurs in which phylum? Coelenterata, Ctenophora, adult echinodermates, Chordata. तो प्लेटी हेलमिन्थीस टू ऑनवर्ड क्या होता है आपका बायलैटरल सिमेट्री पाई जाती है। दो जगह आपका एक्सेप्शन है, एक तो इकाइनोडर्मेटा में एडल्ट इकाइनोडर्म्स आपके रेडियल सिमेट्री शो करते हैं और उनका लार्वा शो करता है आपका बायलैटरल सिमेट्री। तो आंसर क्या हो जाएगा, एडल्ट है तो इसमें रेडियल पाया जाएगा, टीनोफोरा में पाया जाता है, सिलेंट्रेटा में पाया जाता है। कॉर्डेटा में आपका बायलैटरल सिमेट्री होती है, तो आपका ए बी सी यानी 3 सही हो जाएगा, डी गलत हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका ए बी सी। अब बायलैटरल सिमेट्री मतलब लेफ्ट एंड राइट दो भागों में डिवाइड होना।
Diploblastic animals contain two embryonic germ layers, this embryonic layers are. तो आपको पता है डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक में आपका एक जर्म लेयर एब्सेंट होगी और वो होती है आपकी मीजोडर्म, वो एब्सेंट होती है। तो प्रेजेंट कौन सी होगी आपकी? एक्टोडर्म एंड इंडोडर्म। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा? सिंपल रहा आपका एक्टोडर्म एंड इंडोडर्म। आपको पता होगा कि सिलेंट्रेटा में एक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में जेली लाइक फ्लूइड भर देते हैं जिसका नाम होता है मीजोग्लिया। वही रिप्लेस हो जाती है सेल से, किसमें आपका? प्लेटीहेलमिन्थिस में, और उसको हम लोग बोलते हैं मीजोडर्म। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक स्टार्ट होता है आपका platy to onward. The three germinal layers are started from which group of animals? Aschelminthes, Platyhelminthes, coelenterate, annelids. Starting पूछा है तो स्टार्टिंग हुई थी आपकी प्लेटीहेलमिन्थिस से, पाया तो आपका एस्केलमिन्थिस में भी जाएगा, एनिलिडा में भी पाया जाएगा तीन जर्म लेयर, लेकिन स्टार्टिंग शुरुआत कहां से हुई थी, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आंसर हो जाएगा आपका second Platyhelminthes. Yes right, yes Shivam, tail में प्रेजेंट, लेकिन ये सारे मेंबर में नहीं है ना। ये देखो लिखा है ना ऑल मेंबर्स, ऑल हो गया ना, तो ऑल बात गलत हो जाती है। सम होता या मोस्ट होता, ऐसा कुछ होता तो मान भी सकते थे। Question number 132, in animal the term coelom means body cavity is lined by ectoderm, body cavity is lined by endoderm, body cavity is lined by mesoderm. तो आपको पता होगा एस्कलमेंथिस से आपका स्टार्ट होता है सिलोमेट, यानी बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है और घिरी हुई होती है आपका मीजोडर्म से, सॉरी एनिलिडा से स्टार्ट होता है। एस्कलमेंथिस में आपका पाउचेस के फॉर्म में पाया जाता है, स्यूडोसिलोमेट होते हैं। 133, the group of animals in which acoelom and pseudocoelom occurs respectively. Aschelminthes and Platyhelminthes, Platyhelminthes and Aschelminthes, Platyhelminthes Ctenophora, Aschelminthes and Ctenophora. तो पहले पूछा है एसिलोम, फिर पूछा है स्यूडोसिलोमेट। आपका एसिलोमेट होता है प्लेटी और स्यूडोसिलोमेट होता है आपका बच्चा एस्केल, और जो सिलोमेट होते हैं वो होते हैं आपके एनिलिड्स से स्टार्ट होता है, एनिलिडा से। अब कई सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर आपका जो सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा है, ये सब भी तो क्या होंगे, एसिलोमेट। तो बच्चों आपको अगर एग्जैक्ट सिलोम की डेफिनेशन के लिए तीनों जर्म लेयर होना जरूरी होना था, यानी कि जहां से ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा वहां से ही सिलोम टर्म आना चाहिए। तो अगर आपको कभी कभी ऐसा ऑप्शन पूछ ले कि which of the following animal is acoelomate, जिसमें सिलेंट्रेटा दे दिया, टीनोफोरा दे दिया, प्लेटी हेलमिन्थिस दे दिया, ऑल ऑप्शन नहीं दिया है, तो आप बिना किसी शक के प्लेटी हेलमिन्थिस प्रेफर कर लीजिएगा। तो एसिलोमेट हो जाएगा आपका प्लेटी हेलमिन्थिस और सीडोसिलोमेट हो जाएगा आपका एस्केलमिन्थिस। शिवम, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर है उस पर कॉल करके इनरोल कर लीजिए आप। तो भाई ये प्लेटी हेलमिन्थिस आपका एसिलोमेट होता है और एस्केलमिन्थिस सिलो, सीडो एनिलिडा के बाद क्या हो जाएंगे आपके coelomate. 134, in some animals the body is externally and internally divided into segments with a serial repetition of at least some organs. This phenomena is known as. तो आपको पता है ऐसा करके पॉइंट आपका 2021 के पेपर में भी आया हुआ था। इसको बोलते हैं मेटामेरिज्म। क्या बोलते हैं भाई? मेटामेरिज्म। बॉडी कैसी होती है? मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है और ये स्टार्ट है आपका एनेलिडा में, ये है आपका एनेलिडा में। तो एनेलिडा में जो सेगमेंटेशन होता है वो एक्सटर्नल भी होता है और इंटरनल भी होता है। सेगमेंटेड बॉडी आपका आर्थ्रोपोडा का भी होता है और सेगमेंटेड बॉडी आपका कॉर्डेटा का भी होता है। लेकिन आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा में अंतर है, जरा बताइए क्या अंतर है, जवाब दीजिए आप लोग, जरा बताइए क्या अंतर है। मेटामेरिक सेगमेंटेशन सही बात है, एक्सटर्नल इंटरनल दोनों तरफ से आपका बॉडी सेगमेंटेड दिखनी चाहिए, एनिलिडा में पाया जाता है, मेटामेरिज्म में पाई जाती है। आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा में भी बॉडी सेगमेंटेड होती है, लेकिन कैसे सेगमेंट होते हैं? यस, तो भाई याद कर लीजिएगा, आर्थ्रोपोडा में जो होती है उसमें सेगमेंटेशन एक्सटर्नल होती है, बाहर से आपको दिखती है, और कॉर्डेटा में जो होती है बॉडी इंटरनली सेगमेंटेड होती है। और ट्रू मेटामेरिज्म मिलता है आपका एनिलिडा में। तो आर्थ्रोपोडा में बॉडी एक्सटर्नली सेगमेंटेड होती है और कॉर्डेटा में आपका internally. Notochord not occurs in which phylum? Coelenterata, Mollusca, Echinodermata, all of these. तो बच्चों आपको पता होगा नोटोकार्ड की प्रेजेंस आपका कॉर्डेट में ही मिलता है ये आपका कॉर्डेट का फीचर है। और सिलेंट्रेटा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा सब कैसे हैं? नॉन कॉर्डेट्स हैं। तो आंसर हो जाएगा 4, all of these. Yes right. Next section B से है आपका, the members of phylum coelenterates are mostly marine, mostly fresh water, sessile और फ्री स्विमिंग, बोथ 1 एंड 3। तो फाइलम सिलेंट्रेटा के मेंबर मोस्टली मरीन होते हैं, लेकिन कुछ कैसे होते हैं? फ्रेश वाटर भी होते हैं। तो मोस्टली मरीन पॉइंट सही हो जाएगा, फ्रेश वाटर पॉइंट गलत हो जाएगा। सेसाइल और फ्री स्विमिंग, आपको पता होगा जो पॉलिप फॉर्म था, जो आपका पॉलिप फॉर्म है वो कैसा था? सेसाइल फॉर्म। और जो मेडुसा फॉर्म होता है वो आपका बच्चा कैसा होता है? फ्री स्विमिंग, राइट। तो सेसाइल भी हो सकते हैं या फ्री स्विमिंग भी हो सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? 4, बोथ 1 एंड 3। नहीं भाई फोर्थ हो जाएगा, ये दो सही हैं। सेसाइल पॉलिप फॉर्म होता है, फ्री स्विमिंग फॉर्म आपका मेडुसा होता है, और मोस्टली क्या होते हैं? मरीन। लेकिन बच्चों आपको याद होना चाहिए जो टीनोफोर्स होते हैं उसके मेंबर आपके फ्रेश वाटर में नहीं रिपोर्टेड हैं, और ऐसे को हम लोग बोलते हैं एक्सक्लूसिवली मरीन। एक्सक्लूसिवली मरीन जब भी आएगा तो आपको ये पॉइंट याद होना चाहिए। सबसे पहले टीनोफोरा, फिर इकाइनोडर्मेटा, वहां पे लिखा होगा ऑल आर मरीन्स, और प्रोटोकॉर्डेट्स जहां पे लिखा होगा Urochordata and Cephalochordata. Digestion is both extracellular and intracellular are occurs in which phylum? तो सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, इन दोनों में डाइजेशन पार्टली एक्स्ट्रासेलुलर यानी सिलेंट्रॉन गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में और पार्टली इंट्रासेलुलर सेल के अंदर होता है। तो दोनों प्रकार का आपका सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में पाया जाता है। पोरीफेरा में सेल के अंदर होता है, इसलिए बोलते हैं इंट्रासेलुलर डाइजेशन। क्या बोलते हैं भैया? इंट्रासेलुलर। और हम लोगों में आउटसाइड एक कैविटी में हो रही है, गट कैविटी में हो रही है, एलिमेंट्री कैनाल की कैविटी में हो रही है, तो हमारे में भी कैसा होता है? एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। The circulatory system in Arthropoda and Annelida are respectively. ये तो सबको पता होगा, मुझे नहीं लगता कोई ऐसा बच्चा जिसको ना पता हो। आर्थ्रोपोडा में ओपन, एनिलिडा में क्लोज्ड। बस ऐसे क्वेश्चन ध्यान देना कि पहले अमूमन एनिलिडा लिखना होना चाहिए था, लेकिन क्या लिख दिया? आर्थ्रोपोडा। तो ओपन देन क्लोज्ड ऐसे आंसर देना होगा। जल्दबाजी में बच्चा गलत कर जाता है, पहले एनिलिडा समझ लेता है फिर बाद में आर्थ्रोपोडा। आप लोगों ने अभी ताज़ा ताज़ा एग्जाम दे के आए हैं, यस राइट शिवम। तो आपको ऐसी मिस्टेक्स याद आ रही होंगी, अभी से प्रैक्टिस में रखेंगे तो मिस्टेक्स कम होंगी। Which one of the following matching are not correct? Not दिया है, ध्यान रखिए। पायला को एप्पल स्नेल कहते हैं, पायला नियोफ्रान है, तो आपको पता है नियोफ्रान क्या होता है, वल्चर। सिंपल सा आंसर मिल गया, पायला नियोफ्रान से रिलेटेड नहीं है। सेपिया कटल फिश होता है, एप्लीजिया से हेयर होता है, ये भी आपको पता है। 140 canal system helpful in food gathering, respiratory exchange, removal of waste, all of these. तो आपको पता है ostia, then spongocoel, then osculum, then out, यहां से क्या है इन, किसका इन, वाटर का। क्यों ऑस्टिया के थ्रू होता है, तो आपको पता होगा ऑस्टिया के चारों तरफ collar cell, choanocyte, flagellated cell लगी होती है। और फ्लैजिला अगर अंदर की तरफ ऐसे मूवमेंट करेगा तो ऑब्वियस सी बात है पानी किसके अंदर चले जाएगा, ऑस्टिया के अंदर पानी अंदर जाएगा। फिर स्पॉन्जोसिल, फिर ऑस्कुलम। तो जितनी भी सेल होंगी सबको क्या मिल जाएगा, ऑक्सीजन मिल जाएगा, फूड मिल जाएगा, और जो उनका वेस्ट होगा उसमें पानी में रख देंगे। तो removal of waste, respiratory exchange and food gathering, all are correct. In Porifera a special type of cells line the spongocoel and the canals occurs. These cells are choanocyte, collar cells, solenocyte, both 1 and 2. Shivam, जब भी कोई बात बोली जाएगी जनरल बात आप प्रेफर करिएगा। अगर आपसे पूछा जाता है एनिलिडा में कैसा सर्कुलेटरी सिस्टम होगा, सिंपली आंसर होगा क्लोज्ड। तो आपको पता है स्पेशल फ्लैजिलेटेड जो सेल होती हैं उसको बोलते हैं क्वाइनोसाइट, दूसरा नाम कॉलर सेल। फ्लैजिला की प्रेजेंट होती हैं तो क्या बोलेंगे, बोथ 1 एंड 2। ये बच्चा आपका सोलेनोसाइट, ये आपका ऑस्मो रेगुलेशन या एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। ये भी फ्लैजिलेटेड सेल होते हैं, जैसे आपका प्रोटोनेफ्रिडिया होता है कुछ उसी प्रकार का सोलेनोसाइट होते हैं, सिफेलोकॉर्डेटा के मेंबर में मिलता है आपका।
तो एक्सक्रीटरी या ऑस्मोरेगुलेटरी होगा आपका solenocyte. The name of phylum Cnidaria are derived from cnidocyte, cnidoblast, medusa, two of the above. तो भाई इसमें निडेरिया निडोब्लास्ट या निडोसाइट के नाम से है, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ, सिंपल सा था। 143, which one of the following matching are correct? Polyp with jellyfish, Gorgonia sea pen, Pennatula sea fan, Meandrina brain coral. Yes Anmol, शुरू हो गई भाई, शुरू हो गई बच्चा। तो बच्चा अगर हम लोग देखें इसको, यस शिवम, प्लेटीहेलमिन्थीस प्रोटोनेफ्रिडिया जो है उसी का सब टाइप है आपका solenocyte. Which one of the following matching are correct? Polyp आपका ऑरेलिया जेलीफिश में आपका पाया जाता है मेडुसा फेज, इसलिए गलत हो जाएगा। गार्गोनिया सी फैन होता है और दिया है सी पेन, इसलिए गलत हो जाएगा। अब पेनेटुला में देखिए पेन है तो ये भी क्या हो जाएगा बच्चा आपका sea pen. Meandrina brain coral होता है, ये बात सही है, आंसर हो जाएगा आपका 4। A type of property in which a living organism to emit light, this property is called as and occurs respectively. तो लिविंग अगर इमिट कर रहा लाइट, ल्यूमिनेसेंस मतलब होता है इमिट लाइट, बायो मतलब लिविंग, तो क्या कहलाएगा बायोल्यूमिनेसेंट। और ये पाया जाता है टीनोफोरा में, और टीनोफोरा का एक एग्जांपल है प्लूरोब्रेकिया भी, तो आंसर हो जाएगा बोथ 2 एंड 3। बायोल्यूमिनेसेंस वर्ड पूरे बायो में आपके खास करके एनसीईआरटी का अगर हम ध्यान में दें तो एक तो टीनोफोरा में है, दूसरा आपका डायनोफ्लैजिलेट में है, और आपका तीसरा बच्चा आर्थ्रोपोडा में है। यहां पे आपको बायोल्यूमिनेसेंस देखने को मिलेगा। Which one of the following feature are similar among earthworm, roundworm, hookworm, filarial worm? तो अर्थवर्म एनिलिडा का मेंबर है, राउंडवर्म एस्केरिस हो गया, हुकवर्म एंकाइलोस्टोमा हो गया, फिलेरियल वर्म हो गया आपका वुचेरेरिया। तो ये तीनों आपके एस्केलमिन्थिस के मेंबर हैं और ये आपका एनिलिडा का मेंबर है। ऑल आर डायोसियस, तो अर्थवर्म मोनेसियस होता है इसलिए बात गलत हो जाएगी। ऑल आर मोनेसियस ये भी गलत हो जाएगी क्योंकि आपको पता है कि अर्थवर्म ही खाली मोनेसियस है। इसके बाद बायलैटरल सिमेट्री की बात करते हैं, ये बात सही है। प्लेटी हेलमिन्थिस टू ऑनवर्ड आपका बायलैटरल सिमेट्री पाई जाती है एक्सेप्ट एडल्ट इकाइनोडर्म्स।
सेगमेंटेड बॉडी, ये बात गलत हो जाएगी, तो सिर्फ आपका सी करेक्ट हो जाएगा, तो ओनली सी इज करेक्ट। हाँ भाई क्लास चल रही है अनमोल, तो सिर्फ सी करेक्ट है, बायलैटरल सिमेट्री, बाकी बातें गलत हैं। In the given below example how many are monoecious animals, कौन कौन से मोनेसियस हैं? Leech, earthworm, tapeworm, Nereis, hookworm, flatworm. तो देखिए आपका फ्लैटवर्म, टेपवर्म बात एक ही हो गया, टीनिया की बात कर रहा है। लीच भी आपका मोनेसियस होता है, अर्थवर्म भी आपका मोनेसियस होता है। हुकवर्म और आपका नेरिस, ये आपका डायोसियस है। बाकी आपके कितने हो गए, एक दो तीन चार, चार हो गए आपके मोनेसियस। तो आंसर हो जाएगा सेकंड, चार आपके मोनेसियस हो गए, राइट। जरा आंसर देख लें भाई आप लोगों का। यस बच्चा, चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट है आपका in Arthropoda which one of the following structure are not respiratory organs? Statocyst, Malpighian tubules, antennae. Not पूछा है तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन बेटा आपका आर्थ्रोपोडा में गिल्स होते हैं, बुक गिल्स होते हैं, बुक लंग्स होते हैं। तो इसमें आपको देखिए स्टेटोसिस्ट बैलेंसिंग ऑर्गन है, माल्फिजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीशन के लिए होता है, एंटीनी आपका सेंसरी है। तो ऑल ऑफ दिस सारे आपके रेस्पिरेशन में हेल्प नहीं करते। रेस्पिरेशन में आपको याद होना चाहिए ट्रैकियल सिस्टम, टेरेस्ट्रियल फॉर्म में ट्रैकियल सिस्टम पाया जाता है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड में गिल्स पाया जाता है, बुक लंग्स और बुक गिल्स, ये आपको याद होना चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है बुक लंग्स। और एक है बेटा आपका बुक गिल्स। बुक लंग्स आपका स्कॉर्पियन में मिलेगा या स्पाइडर में, और बुक गिल्स आप में पाया जाएगा लिमुलस, किंग क्रैब जो आपने पढ़ा था, लिमुलस या किंग क्रैब। बाकी आपका टेरेकियल सिस्टम टेरेस्ट्रियल फॉर्म में और आपका गिल्स पाया जाता है एक्वेटिक फॉर्म में।
Which one of the following feature of echinodermates? Exclusively marine, excretory system absent, mostly marine. तो आपको सिंपल से बात है कि ये क्या होते हैं, एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं और इनमें वाटर वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। और प्यारे बच्चों आपको पता होगा वाटर वैस्कुलर सिस्टम, उसके जरिए ये आराम से आपका रेस्पिरेशन भी कर सकते हैं और एक्सक्रीशन भी कर सकते हैं। The most distinctive feature of echinoderms is the presence of that is water vascular system. याद रखिएगा कैनाल सिस्टम आपका कहां पाया जाता है, पोरीफेरेंस में, लेकिन वाटर वैस्कुलर सिस्टम कहां पाया जाएगा आपका, इकाइनोडर्म्स में। In the given below example, how many animals in which embryonic layer mesoderm is present? Me, absent, sorry, absent. तो एब्सेंट है तो बच्चों याद रख लीजिए जो जो डिप्लोब्लास्टिक होंगे वहां पे सिर्फ और सिर्फ एक्टोडर्म और इंडोडर्म पाया जाएगा। तो कहने का मतलब बच्चा ट्रिप्लोब्लास्टिक या चूज कर लीजिए, जो जो ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे वहां पे आपका एक्टोडर्म, मेसोडर्म, इंडोडर्म पाया जाएगा। तो एक आप प्रेफर करिए, हमको एब्सेंट ढूंढना है तो हम लोग डिप्लोब्लास्टिक ढूंढते हैं। हाइड्रा डिप्लोब्लास्टिक है, स्पॉन्जिला पोरीफेरा है आपका डिप्लोब्लास्टिक, साइकॉन आपका सेलुलर ग्लेड है, एडम्सिया सिलेंट्रेटा है, मिंड्राइना ब्रेनकोलर सिलेंट्रेटा है, टीनिया टेपवर्म है, यहाँ पे ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है इसलिए इसमें मेसोडर्म पाया जाएगा। कॉकरोच आर्थ्रोपोडा है, मेसोडर्म पाया जाएगा। टीनोप्लाना प्लूरोब्रेकिया टीनोफोरा का मेंबर है, इसमें आपका मेसोडर्म नहीं पाया जाएगा। Physalia Portuguese man of war, इसमें भी नहीं पाया जाएगा। सेपिया मोलस्का का मेंबर है इसलिए इसमें पाया जाएगा। तो कितने हो गए बेटा आपके, सात। सात मेंबर ऐसे हैं जो डिप्लोब्लास्टिक हैं जिसमें मेसोडर्म्स एब्सेंट होगी। नेक्स्ट आपका टॉपिक बनता है रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ठीक है। तो which one of the following is incorrect match? Condoms barrier method है, cervical caps, implant, Lippes loop, IUDs, coitus interruptus contraceptive method है। तो कंट्रासेप्टिव मेथड एक बैरियर होता था, हार्मोनल होता था, आईयूडीज आता था, स्टेरिलाइजेशन टेक्निक होता था और नेचुरल मेथड होता था। तो कंडोम्स बैरियर मेथड है, no doubt. Cervical caps, diaphragm, vault a female में बैरियर मेथड है, इम्प्लांट नहीं है इसलिए गलत हो जाएगा और इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर हो जाएगा आपका दिस। आईयूडीज इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस में बच्चों आपको याद होगा नॉन मेडिकेटेड लिपेज लूप होता है, copper releasing copper T copper seven Multiload three seventy five होता है और हार्मोन रिलीजिंग होता है Progestasert and L N G twenty. Coitus interruptus एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, नेचुरल टाइप है।
मैचिंग का क्वेश्चन है, which one of the following is the correct match. फिर एक बार हम यही आपको सजेस्ट करेंगे कि जब भी मैचिंग करिए या तो लास्ट को देख लीजिए या तो पहले को देख लीजिए। वैसेक्टोमी एक प्रकार का आपका स्टेरिलाइजेशन मेथड है, यानी A is match with second, और आपको देखिए जरा एक ऑप्शन ऐसा है जो सिर्फ और सिर्फ आपका मैच कर रहा है सेकंड से, बाकी ए वन है या ए फोर है। तो आंसर आपका मिल गया। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना होगा क्योंकि आपको प्रैक्टिस करनी है 2022 के लिए। और आपको अगर एक आइडिया लगे तो 2020 का पेपर, 2021 का पेपर, 2021-20 में आपका दो फेज में हुआ था, दो बार एग्जाम हुआ था, तो दोनों बार ही मैचिंग यहाँ पे 16 से 18 के आसपास पूछी गई थी। और 2021 में तो हद ही कर दिया है, 18 से 20 मैचिंग आई हुई है आपकी। तो मैचिंग टाइप के क्वेश्चन आपके नंबर इजीली ऑब्टेंड कराने के लिए होते हैं, क्योंकि एग्जामिनर को भी आपके एनसीईआरटी के बहुत सारे पॉइंट्स को कवर करना होता है। आंसर आपको इजी मिल जाता है। Lactational amenorrhoea means lack of milk in mother after child birth, milk over production in lactating mother, high menstruation in lactating mother, absence of menstruation in lactating mother. तो आपको पता है इंटेंस फीडिंग करा रही हो मदर तो उसमें क्या होगा, मेंस्ट्रुएशन नहीं पाया जाएगा, उसको क्या कहेंगे, lactational amenorrhoea. Which of the following is a type of IUDs? Non medicated IUDs, copper releasing IUDs, hormone releasing. तो सारे टाइप्स हैं, सिंपल सा था। मेन आपको एग्जाम्पल याद होना चाहिए क्योंकि आपको इस बार भी एग्जाम्पल आया था 2021 में भी, 2020 में भी आया है, तो यानी ये आपका हॉट स्पॉट टॉपिक है आईयूडी। नॉन मेडिकेटेड में आपका लिपेज लूप होगा, कॉपर रिलीजिंग में बच्चा आपका copper T, copper seven and multi load 375 है। हार्मोन रिलीजिंग में याद कर लीजिएगा L N G twenty and Progestasert. अब मुझे लगता है कि इतना ही याद रखिए आप, आपके लिए काफ़ी है। और सबका फंक्शन भी याद होना चाहिए कि हार्मोन रिलीजिंग का क्या फंक्शन है और कॉपर रिलीजिंग का। Contraceptive pills acts by inhibiting ovulation, inhibiting implantation, altering quality of cervical mucus to prevent या रिटार्ड स्पर्म एंट्री या ऑल ऑफ दिस। चलिए जवाब दीजिए। <coughs> तो आपको पता है ओवल्यूशन को इनहिबिट करेगा, इम्प्लांटेशन को रोकेगा साथ ही साथ, और साथ ही साथ स्पर्म की एंट्री को रिटार्ड करने के लिए सर्वाइकल म्यूकस की क्वालिटी को बदल देगा। तो आंसर हो जाएगा फोर ऑल ऑफ दिस, ये आपको याद होना चाहिए। Full form of MTP simple है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, तो आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। और एमटीपी एक्ट आया था 1971 में, अमेंडमेंट हुआ है इसका 2017 में। एक्ट आया है आपका 1971 में, बदलाव जो हुआ है इसमें अमेंडमेंट हुआ है दैट इज इन 2017। और साथ ही साथ याद कर लीजिएगा सेफ कब तक है, ये भी आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है डिजीज और infection which are transmitted through sexual intercourse are collectively called. तो बच्चों आपको याद होगा कि 2021 में वीडी वेनरल डिजीज करके क्वेश्चन आया हुआ था, राइट? किस मेथड से नहीं ट्रांसफर होता, कुछ ऐसा करके। तो आपका जो सेक्सुअल ट्रांसमिशन के जरिए ट्रांसमिट होता है उसको क्या कहते हैं? तो वीडी यानी वेनरल डिजीज भी कहते हैं आपका, आरटीआई भी कहते हैं, reproductive tract infections, and STI sexually transmitted infection. यानी ये तीनों बात सही है आपकी, तो आंसर हो जाएगा four all of these, right. Hepatitis B and AIDS is spread through, ये मैच कर रहा है आपका 2021 के क्वेश्चन से। वहां पे था ना किसिंग के जरिए हो रहा है कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, तो ये आपका एसटीडी है, एसटीआई है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है। तो sharing of injections, needles and surgical instrument with the infected person. वहां पे जो निडल्स था वो था आपका स्टेराइल निडल। याद करिए 2021 का क्वेश्चन, कितना अच्छा क्वेश्चन बना हुआ था, वो भी अच्छा क्वेश्चन था। Infected mother to foetus, transfusion of blood, तो all are the method for transmission of STI, sexually transmitted infection. To remain protected from STIs, क्या करना होगा अगर हमें प्रोटेक्ट होना है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन से? Avoid sex with unknown partners या multiple partners, always use condoms during coitus, get medical help ASAP as soon as possible the person get doubt of having STI. तो ये सारे मेथड हैं जिससे आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं from sexually transmitted infections. Which one of the following is generally not considered as a type of contraceptive method? कौन जनरली कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का एक टाइप नहीं है, जरा बताइए।
यस राइट। तो भाई एमटीपी नहीं है, medical termination of pregnancy. Contraception मतलब कि गर्भधारण ही ना करो, ये तो गर्भधारण के बाद की बात कर रहे हैं ना, तो ये नहीं होगा आपका, एमटीपी नहीं होगा। कंडोम्स आपका एक बैरियर मेथड है, आईयूडीज आपका हार्मोनल है, कॉपर रिलीजिंग है, नॉन मेडिकेटेड है। What is the correct between IUI and IUT? ये भी हॉट स्पॉट में आता आपका एआरटी, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज, बहुत ही जरूरी है। तो आपको पता है दोनों क्या है, एक प्रकार के एआरटी हैं, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज हैं। आईयूआई होता है इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन, यानी स्पर्म से यानी रिलेटेड है। आईयूटी इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर है। तो आपको पता है कि दोनों अप्लाइड हो मेल भी, ये बात गलत हो गई। In both sperm are taken for transfer, तो आईयूआई के लिए बात तो सही है, लेकिन यहाँ पे आपको आईयूटी में एम्ब्रियो का ट्रांसफर किया जाता है मोर देन 8 ब्लास्टोमियर्स, इसलिए बात गलत हो जाएगी। In both embryo are taken for transfer, तो गलत हो जाएगा, एक में स्पर्म है एक में एम्ब्रियो है। तो आपकी सिर्फ एक बात सही है जो कि both are are type of ART, यानी कि असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के एक प्रकार हैं। बहुत अच्छा जवाब दिया सभी लोगों ने। आपका नाम पढ़ लेते हैं भाई। शिवम ने बहुत अच्छा जवाब दिया, महेश तनवर, प्रशांत, शालिनी, शालिनी का गवा-, जवाब गलत है, अंजलि आपका भी गलत है, थोड़ा ध्यान दीजिए। A man or goes to hospital and they meet to a doctor, they are infertile due to inability of the male partner to inseminate the female. Insemination मतलब transfer of sperm from male body to female reproductive tract, in which treatment are suggested by doctors. तो इसमें क्या कराया जाएगा, इंसेमिनेशन कराया जाएगा। तो क्या कराया जाएगा भाई, IUI, intrauterine insemination. According to WHO, reproductive health means on the basis of which aspect? Physical होगा, social होगा, behavioral होगा या all of these होगा। तो, तो सिंपल है, चलिए जवाब दीजिए। तो ऑल होगा। रिप्रोडक्टिव हेल्थ मतलब होता है फिजिकल, सोशल, कंप्लीट वेलबींग होना चाहिए and behavioural. Misuse of amniocentesis, तो एमनियोसेंटेसिस का मिसयूज सबसे पहला था आपका कि female feticide, passing of ammonia in developing embryo, fetal sex determination in the developing embryo, detection of fetal disease, ये तो अच्छी बात है डिटेक्ट करना, passing of nutrients to developing embryo. तो सेक्स डिटर्मिनेशन इसका मिसयूज हो रहा था। अगर फीमेल चाइल्ड होती थी तो उसको क्या करते थे, किल कर देते थे, फीमेल फिटिसाइड, ये इसका मिसयूज हो रहा था एमनियोसेंटेसिस का, इसलिए इसको बैन कर दिया गया है।
165, Saheli, a new OCP oral contraceptive pill was developed by scientist of which institute? तो सबसे पहले याद होना चाहिए आपका बगल में ही आपका सिटी है लखनऊ। यहाँ पे आपके दो चीजें याद होनी चाहिए, CDRI and NBRI। सहेली जो आपका रिलेटेड है CDRI, central drug research institute Lucknow, यहाँ पे आपका सहेली दवा बनाई गई थी। और जब भी सहेली आए तो दो वर्ड हमेशा आपको कभी नहीं भूलना चाहिए। Once in a week pill है, हफ्ते में एक बार लेनी है, और साथ ही साथ स्टेरॉइडल नहीं है, नॉन स्टेरॉइडल है। कैसा है बच्चा आपका? नॉन स्टेरॉइडल है। सेंट क्रोमैन प्रिपरेशन जो होगा उसमें क्या होगा आपका? सेंट क्रोमैन। तो नॉन स्टेरॉइडल प्रिपरेशन है, once in a week pill है, सीडीआरआई लखनऊ से बनाया गया है, लीस्ट साइड इफेक्ट होगा। Match column 1 with column 2 and select the correct option from the given codes. तो बच्चा कॉलम 1 को कॉलम 2 से मैच करिए। अभी आपको हमने बताया भी था मेडिकेटेड, नॉन मेडिकेटेड और copper releasing and hormone releasing. तो नॉन मेडिकेटेड आपका लिपेज लूप होता है, कॉपर रिलीजिंग आपका मल्टीलोड 375 हो गया, हार्मोन रिलीजिंग LNG 20 and प्रोजेस्टासर्ट। तो 1 is second and B is third, तो आंसर हो जाएगा आपका सेकंड। सिंपल था, था हमेशा याद होना चाहिए, हॉट स्पॉट है ये आपका, और इसका फंक्शन भी याद होना चाहिए कि कॉपर रिलीजिंग का क्या फंक्शन है और हार्मोन रिलीजिंग का क्या फंक्शन है। फिर एक बार मैचिंग है आपकी और पूछा है कितनी मैचिंग आपकी करेक्ट है, how many matching are correct according to the contraceptive method and their mode of action in achieving contraception. Oral pill inhibit ovulation, तो भाई ये मैचिंग तो सही है। Condom prevent sperm reaching female reproductive tract barrier method है, ये भी बात सही है, तो दोनों सही हो गया आपका। Injection increase phagocytosis of sperm within the fallopian tube, तो भाई ये तो गलत हो गया, इंजेक्शन नहीं है आपका, इम्प्लांट्स या ओसीपी और कॉपर आईयूडी का फंक्शन है। IUDs increase phagocytosis of sperm within the uterus, fallopian tube की बात गलत है आपका, क्या होना चाहिए था यहाँ पे, यूट्रस होना चाहिए था, और क्या होना चाहिए था, इम्प्लांट होना चाहिए था या हार्मोन इंजेक्शन होने चाहिए थे। तो सी गलत है, ए बी डी ये तीनों सही हैं, तो मैचिंग हो जाएगी आपकी पहले के साथ कि तीन स्टेटमेंट सही है, करेक्ट पूछा है।
Question number 168, what is not work of copper T? Copper T का क्या काम नहीं है? तो बच्चों फिर से एक बार, कॉपर रिलीजिंग, हार्मोन रिलीजिंग का फंक्शन याद होना चाहिए। What is the work of copper T? तो ये क्या करेगा आपका, to inhibit ovulation, to inhibit insemination, to suppress fertilizing capacity of sperm, to inhibit gametogenesis. तो कॉपर रिलीजिंग आयोडीज क्या करते हैं, स्पर्म मोटिलिटी को घटा देते हैं और उसकी फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी को घटा देते हैं। दो चीजें याद होना चाहिए आपका, रिड्यूस करता है स्पर्म मोटिलिटी और फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी ऑफ स्पर्म। ये किसका फंक्शन होता है, कॉपर रिलीजिंग आयोडीज का होता है। What is true about Saheli? Twice a week pill, once a week pill, thrice a week pill, none of this. आज ही आपको बताया, चलिए जवाब दीजिए। तो बच्चों अभी बताया था Saheli, CDRI Lucknow, once in a week pill होता है, नॉन स्टीरॉयडल है, और एक क्या होता था भाई, centchroman. How many MTPs are performed in a year all over the world? तो डाटा बेस्ड है, सिंपल सा डाटा है, चलिए जवाब दे दीजिए। कितने एमटीपी पर ईयर परफॉर्म किए जाते हैं? तो ये आपका रहेगा 45 टू 50 मिलियन एमटीपी परफॉर्म किया जाता है per year. MTP is essential and helpful for, किन कंडीशन में एमटीपी आपका लीगलाइज किया गया है? Getting rid of unwanted pregnancies due to unprotected sex, getting rid of unwanted pregnancies due to failure of contraceptive used, medically when continuation of pregnancy is harmful for mother और फीटस और बोथ। तो ये सारे कंडीशन में आप एमटीपी परफॉर्म कर सकते हैं और ये इसेंशियल हो जाता है और हेल्पफुल हो जाता है। तो आंसर हो जाएगा 4, ऑल ऑफ these. 172, late detection and improper treatment of STIs lead to PID, pelvic inflammatory disease, abortions, stillbirth, ectopic pregnancies, infertility और cancer of reproductive tract, all of this. Abortion मतलब चाइल्ड एबॉर्ट कर जाएगा प्रेगनेंसी, स्टिल बर्थ मरा हुआ बच्चा पैदा होगा, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी आपका ऐसा इम्प्लांटेशन अगर यूट्रस के अलावा कहीं और होता है तो ऐसी प्रेगनेंसी को हम लोग बोलते हैं एक्टॉपिक प्रेगनेंसी। ये सारी चीजें आपका एसटीआई से रिलेटेड है, तो आंसर हो जाएगा 4।
173 full form of ICSI, intracytoplasmic sperm injection, इसका फुल फॉर्म है तो सिंपल सा है भाई, तो आंसर हो जाएगा आपका second, intracytoplasmic sperm injection. Artificial insemination means transfer of sperm of husband to a test tube containing ova, artificial introduction of sperm of a healthy donor into the vagina, introduction of sperm of a healthy donor directly into the ovary, transfer of ovum of a healthy donor into the fallopian tube of another female who cannot produce one. तो ओवम का नहीं होता है, इंसेमिनेशन है तो स्पर्म की बात किया जाएगा, और स्पर्म आपको इंट्रोड्यूस किया जाता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट। चलिए जवाब दीजिए। तो कई सारे बच्चों ने सेकेंड आंसर दिया है, तो सही है भाई, artificial introduction of sperm of a healthy donor into the vagina. Insemination है, आर्टिफिशियल है। Which of the following are a kind of ART? ICSI, IUT, IUI. तो ये होता है आपका intracytoplasmic sperm injection, intrauterine insemination and intrauterine transfer. ये आपका एम्ब्रियो से रिलेटेड है, ये दोनों आपके स्पर्म से हैं। इस ओवा के साइटोप्लाज्म में डायरेक्ट इंजेक्शन किया जाता है, दैट इज आईसीएसआई, और फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में इंसेमिनेशन आईयूआई। तो आंसर हो जाएगा 4। नेक्स्ट है how many disease are STD यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होंगे? Pneumonia, typhoid, syphilis, cholera, chlamydiasis, genital warts, diabetes, hepatitis B, genital herpes, AIDS, gonorrhoea, malaria. चलिए भाई जवाब दे दीजिए एक बार। चलिए मिलाते हैं। निमोनिया नहीं होगा बच्चा आपका, टाइफाइड नहीं होगा, साइफिलिस होगा, कॉलरा नहीं होगा, क्लेमाइडियासिस होगा, जेनाइटल वार्ट्स सब याद है आप लोगों को, डायबिटीज नहीं होगा, हेपेटाइटिस बी होगा, जेनाइटल हर्पीज होगा, एड्स होगा, निजरिया गनोरी से गोनोरिया होगा, मलेरिया आपका नहीं होगा। तो आपका हो गया 1 2 3 4 5 6 7, 7 आपके हैं। और पूछा है एसटीडी तो 7 आपके एसटीडीज हैं। और याद रख लेना जो एच वाले हैं, खास करके जेनाइटल हर्पीज, एचआईवी वाला एड्स और हेपेटाइटिस बी।
ये तीनों आपके अगर अर्ली डिटेक्शन ना होगा तो ये क्या हो जाते हैं, इनक्यूरेबल हो जाते हैं। तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है कौन से क्यूरेबल हैं कौन से नॉट क्यूरेबल हैं। 177, which one of the following is incorrect match? Sterilization method vasectomy, sterilization tubectomy, L N G twenty pills है, एम टी पी एक्ट 1971। तो आपको पता है एल एन जी ट्वेंटी क्या होता है, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है, तो ये गलत हो जाएगा, पिल्स नहीं है, इनकरेक्ट पूछा, आंसर हो जाएगा थर्ड। एमटीपी एक्ट आया था 1971 में और ये दोबारा 2017 में इसका अमेंडमेंट हुआ है। स्टरलाइजेशन में आपका वैसेक्टोमी मेल में किया जाता है, टोमी मतलब कट एंड टाइड। देखिए फिर से एक क्वेश्चन आ गया आपका, कौन क्यूरेबल है कौन नॉट क्यूरेबल है। Which one of the following is correct match? Genital herpes curable STI, genital wart non curable STI, MTP induced abortion, family planning 1981। तो आपको पता है ये तो आपका फैमिली प्लानिंग था 1951, इसलिए गलत हो जाएगा। जेनाइटल वर्ड्स आपका क्यूरेबल होता है, नॉन क्यूरेबल में दिया गलत हो जाएगा। हर्पीज आपका नॉन क्यूरेबल होता है, क्यूरेबल में दिया इसलिए गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड, इंड्यूस्ड एबॉर्शन, जानबूझ के एबॉर्ट कराना, दैट इज कॉल्ड एमटीपी। आप खुद से इंड्यूस करिए, प्रेरित करिए। Which one of the following is natural method of contraception? Pills, sterilization, periodic abstinence, barrier method. तो आपको पता होगा नेचुरल मेथड में आपका periodic abstinence, coitus interruptus and withdrawal. तो आपको होना चाहिए कि periodic abstinence day tenth to seventeenth high chances of ovulation होते हैं, इस समय आप क्वाइटस को अवॉइड करिए, ये आपका नेचुरल मेथड होता है। तो आंसर हो जाएगा third, periodic abstinence. Coitus interruptus और लैक्टेशनल एमिनोरिया, ये दोनों और भी आपके नेचुरल मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन हैं। Which one of the following part is removed in vasectomy? 2021 में आपको पता है ट्यूबेक्टोमी वैसेक्टोमी की मैचिंग आई हुई थी। Epididymis, vas deferens, rete testis, ejaculatory duct. तो वैसेक्टोमी वास है और इसमें भी देखो वास है, तो आंसर हो जाएगा आपका क्या, सेकेंड। ट्यूबेक्टोमी ट्यूब है, फैलोपियन ट्यूब में भी आपका क्या आता है, ट्यूब, तो आंसर हो जाएगा उसका फैलोपियन ट्यूब अगर रहे तो, ध्यान रखिएगा। Which one of the following part is removed in tubectomy? देखो फिर आ भी गया, uterus, fallopian tube, cervix and vagina.
Yes right, तो ट्यूब है तो क्या हो जाएगा भाई? Fallopian tube. Which one of the following contraceptive methods block gamete transport? तो आपको पता है ट्यूब को कट कर दो, टाइट कर दो तो गैमीट आगे नहीं जा पाएगा। गैमीट बनेगा जरूर लेकिन आगे चला नहीं पाएगा। तो ट्रांसपोर्ट को रोकने का मेथड होता है आपका स्टरलाइजेशन मेथड, जिसमें आपका आता है वैसेक्टोमी एंड ट्यूबेक्टोमी। तो गैमीट ट्रांसपोर्ट को कौन रोक देता है, ब्लॉक कौन कर देता है आपका स्टरलाइजेशन, यानी कि vasectomy and tubectomy. Which one of the following is not the possible ill effect of contraceptive? Nausea, abdominal pain, breast cancer, none of these. Not the possible है, ध्यान दीजिएगा, नॉट पूछा है आपका। शिवम ने बताया, प्रदीप यादव ने बी दिया जवाब, शिवम गुप्ता ने डी दिया है। तो आंसर तो भाई क्या हो जाएगा, नोजिया भी हो जाएगा, एब्डोमिनल पेन भी होगा, ब्रेस्ट कैंसर भी है। किसका आपका पॉसिबल इल इफेक्ट है, लेकिन नॉट पूछा है तो क्या हो जाएगा, none of these. How many following statement are not correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? In embryo transfer techniques embryo are always transferred into uterus. तो गलत बात है भाई, आपको याद होगा इसमें जिफ्ट होता था या आईयूटी होता था। जिफ्ट में जायगोट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर होता था, आईयूटी में इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर होता है। यहाँ पे या तो जायगोट या तो एम्ब्रियो अप टू 8 ब्लास्टोमियर होता है और यहाँ पे मोर देन 8 होता है। तो यूट्रस की बात गलत है, फैलोपियन ट्यूब में भी किया जाएगा। <clears throat> Only IUD is used as a emergency contraceptive method, गलत है। IUD can also be used as, लेकिन आपको पता होगा कि हार्मोन रिलीजिंग टैबलेट्स भी आती हैं जो यूज किए जाते हैं इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में। Contraceptive are the regular requirement for the maintenance of reproductive health. Sterilization method are highly effective but their reversibility is very high. तो देख रहे हो हाई लिखा है, ये क्या होना चाहिए, पुअर।
और भाई कॉन्ट्रासेप्टिव आप रिप्रोडक्टिव हेल्थ मेंटेनेंस करने के लिए रेगुलर रिक्वायरमेंट दिया है, ये भी बात गलत हो जाएगी, नॉट अ रेगुलर रिक्वायरमेंट होना चाहिए। तो सारी बात गलत है, नॉट करेक्ट पूछा है, तो third is the answer, all are incorrect. Which one of the following is not curable? तो अभी आज आपको बताया था genital herpes, hepatitis B and H I V infection, ये क्या होता है, नॉन क्यूरेबल होता है। तो जिसमें एक आंसर हो जाएगा आपका जेनिटल हर्पीस। सेक्शन बी में आपका MTPs are relatively safe during, तो प्रेगनेंसी को आपको याद होगा तीन ट्राइमेस्टर में बांटा गया, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, तीन तीन महीने करके बांटा गया है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर बात करिए, हर महीने में फोर वीक, तो ट्वेल्व वीक बात करिए या तीन महीना करिए, तीनों बात एक ही है, तो आंसर क्या हो जाएगा फोर, ऑल ऑफ दीज। 2017 के अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग अगर ये इतने वीक का है, ट्वेल्व वीक या थ्री मंथ या फर्स्ट ट्राइमेस्टर, तो एक सिंगल डॉक्टर के कंसेंट से आप अबॉर्ट कर सकते हो, एमटीपी परफॉर्म कर सकते हो। लेकिन अगर मोर देन थ्री, थ्री मंथ हो या ट्वेल्व वीक हो तो आपको, और छः महीने से कम हो यानी ट्वेंटी फोर वीक से कम हो, तो दो मेडिकल प्रैक्टिशनर की जरूरत होगी। ये पॉइंट भी याद होना चाहिए। Sexually transmitted infections can also be transmitted by surgical instrument, transfusion of blood, sharing of injection needle. तो सारे मेथड से आपका क्या हो सकता है, ट्रांसफर हो सकता है। Embryo with more than sixteen blastomere formed due to in vitro fertilization is transferred into, तो सिक्सटीन ब्लास्टोमियर से ज्यादा है तो जाहिर सी बात है फैलोपियन ट्यूब में नहीं करेंगे, किस में करेंगे, यूट्रस में करेंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, uterus. Question number one eighty nine, the technique called GIFT, gamete intrafallopian transfer, is recommended for those female. तो गिफ्ट मतलब गैमेट का ट्रांसफर करना है तो उस फीमेल के लिए यूज करेंगे जो क्या ना कर सके, कैन नॉट प्रोड्यूस ओवम। तो आंसर हो जाएगा पहला, who can not produce ovum, उसमें हम लोग करेंगे GIFT. Ectopic pregnancy are refer to as, तो अभी आज आपको बताया आपको कि अगर इम्प्लांटेशन अदर देन यूट्रस हो, यूट्रस के अलावा कहीं और भी इम्प्लांटेशन हो जाए, जैसे कि मान लीजिए फैलोपियन ट्यूब में, तो ऐसी प्रेगनेंसी को हम लोग बोलते हैं एक्टॉपिक प्रेगनेंसी। तो प्रेगनेंसी में इम्प्लांटेशन हो जाएगा आपका अदर देन यूट्रस, तो आंसर हो जाएगा implantation of embryo at site other than uterus.
A type of contraceptive in which ovum and sperm are prevented from physically meeting. तो बैरियर मेथड में आएगा ये। फिजिकल मीटिंग रोकना है तो बैरियर मेथड। बैरियर मेथड आपका मेल और फीमेल दोनों के लिए अप्लाई होता है। तो male condoms, vault and femi condoms all are the method of barrier. Cervical cap, diaphragm, vaults and femidoms, femi condoms ये फीमेल में यूज करते हैं और मेल कंडोम्स मेल में। खास बात ये रहेगी आपका जो सर्वाइकल कैप, वॉल्ट, डायफ्राम है ये रीयूजेबल होते हैं, एक बा-, एक से ज़्यादा बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 192 emergency contraceptives are effective within which time of period? Within 72 hours of ovulation, within 72 hours of spermiogenesis, within 72 hours of coitus, within 72 hours of implantation. तो इम्प्लांटेशन हो गई तो दवा लेने की कोई बात ही नहीं हो गई। इमरजेंसी का मतलब होता है अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल कोहैबिटेशन के बाद आपको अगर लग रहा है कि आप प्रेगनेंसी हो सकती है तो आप कॉन्ट्रासेप्टिव, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो within 72 hours of coitus. Which of the following statement are correct? Reproductive health means physical, emotional, behavioral, social. The family planning were initiated in 1951. A rapid decline death rate. Death rate में decline होना, MMR, maternal mortality rate, IMR, infant mortality rate are lead to population growth. तो ये भी बात सही हो गई, तो आंसर हो जाएगा 4, all of these. Reason of infertility are physical और congenital diseases, drugs, immunological and psychological, all of these. तो बच्चों आपका इनफर्टिलिटी का कोई भी रीजन हो सकता है, ड्रग्स की वजह से भी हो सकता है, इवन साइकोलॉजिकल भी हो सकता है, इम्यूनोलॉजिकल भी हो सकता है, फिजिकल भी हो सकता है, सिंस बर्थ यानी कंजेनाइटल भी हो सकता है। Contraceptive methods are grouped in which of the following categories? तो कैटेगरीज दी हुई है A B C D E F G H करके। नेचुरल या traditional method, periodic abstinence, coitus interruptus, lactational amenorrhoea. Barrier में आपको याद होगा मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। आईयूडीज में आपको याद होना चाहिए non medicated, hormone releasing and copper releasing. MTPs आपका कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में नहीं आता है। ओसीपी ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, एक मिनी पिल होता है, एक मेजर पिल होता है। मेजर पिल में आपका प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है और मिनी पिल्स में सिर्फ आप सिर्फ प्रोजेस्ट्रॉन यूज करते हो। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कोई मतलब नहीं है।
इंजेक्टेबल्स ये भी सही है, इम्प्लांट्स ये भी सही है। तो डी एफ छोड़ दो, बाकी सब हैं। तो डी जिसमें नहीं है उसको हटा दो, डी इसमें हटा दो, डी इसमें हटा दो, इसको हटा दो, तो आंसर हो जाएगा आपका four A B C E G H. बच्चों देखो, कभी बहुत तेजी से करने का सबसे अच्छा मेटर, आप बैठ के आप ढूंढो, इसको पढ़ो, टाइम वेस्ट करो, उससे बेटर है आपने देख लिया डी और एफ नहीं होना चाहिए। ऑल ऑफ दीज में डी आता है, इसमें देखो डी है, इसमें डी है, बस खत्म, ये तीनों ऑप्शन खत्म हो गया, बचा क्या आपका fourth. Which of the following statement are correct with reference to given diagram? It is a device used in DNA fingerprinting. It is a kind of hormone releasing IUDs. Progesterone oxytocin combination used, none of this. तो ये आपका इम्प्लांट का डायग्राम दिया हुआ है, इम्प्लांट्स हैं, तो ये आपका ना तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है ना तो आईयूडीज है। प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन होता तो मान लेते हार्मोन इसमें लगाया जाता है, लेकिन ऑक्सीटोसिन दिया है तो इसलिए गलत हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा फोर, नन ऑफ दीज। फिर एक डायग्राम दिया हुआ है, अब पूछा है किससे रिलेटेड है और उसके बारे में क्या स्टेटमेंट नहीं सही है, नॉट करेक्ट है। तो अच्छा क्वेश्चन है, a type of implant, a type of sterilization process, a type of hormone releasing IUDs. तो ये आपका कॉपर टी है, कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज है, तो इम्प्लांट नहीं है, स्टरलाइजेशन प्रोसेस नहीं है, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीज नहीं है, और नॉट करेक्ट पूछा है तो तीनों बातें इससे रिलेटेड क्या होगी बच्चे आपकी, गलत हो गई। What is the similarity between genital warts and genital herpes? तो बोथ क्या है आपके, एसटीआई हैं, आरटीआई हैं, एसटीआई हैं, आरटीआई हैं और वेनरल डिजीज हैं। तो ये तो तीनों बातें सही हो गई। बोथ आर नॉन क्यूरेबल, तो आपको पता है कि जेनाइटल वार्ट्स क्यूरेबल है और जेनाइटल हर्पीज क्या है, नॉन क्यूरेबल है, तो ये गलत हो जाएगा। तो A B C is correct, answer is first. Which one of the following is the incorrect match? Emergency contraceptive seven days, पहले गलत हो जाएगा, क्या होना चाहिए भाई, within seventy two hours, within seventy two hours of coitus. Barrier method female condom होता है, बैरियर मेथड वार्ट्स भी होता है, और एआरटी का यानी असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी में आपका आईसीएसआई भी आता है। तो ये तीनों बात सही है, ये गलत है।
लास्ट क्वेश्चन है आपका, trichomoniasis is not a S T I, A R T, V D, R T I. तो ये आपका एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, लेकिन आपका असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी नहीं है। तो आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड। तो बच्चों ये आपका ऑल इंडिया नीट टेस्ट 5 का डिस्कशन रहा। 100 क्वेश्चन थे, टॉपिक था आपका एनिमल किंगडम एंड आपका रिप्रोडक्टिव हेल्थ। होप आपने पेपर अच्छे से किया होगा और होप आपका पूरा चैप्टर रिकॉल भी हो गया होगा। तो थैंक यू सो मच बच्चों। Sir, actually I had been in confusion regarding NEET 2021 assertion reason based question. Please tell me whether the question will again. तो बच्चा वो जो आपका नीट ट्वेंटी टू, 2022 में ऐसा कुछ नहीं है कि आपका वो असर्शन रीजन टिपिकली नहीं था और ऐसा क्वेश्चन था उसका आसानी से आप आंसर दे सकते थे। नहीं नहीं नहीं, नो अंकित, ऐसा कुछ नहीं है कि आप सॉल्व करिए। असर्शन रीजन आपका जो आया था बहुत ही एलिमेंट्री लाइक टाइप का था, आसानी से आप आंसर कर सकते थे उसका। आपको इसके लिए एडिशनल असर्शन रीजन का क्वेश्चन लगाने की जरूरत नहीं है। तो बच्चों बाय बाय, टेक केयर। अब नेक्स्ट डिस्कशन आपका किसका है, फिजिक्स, फिजिक्स का है, आप उसको ज्वाइन करिए।
यस।